तो फ्रेंड्स मोस्ट welcome, फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा है,
यहाँ पे यूएन नंबर password और यहाँ का पेचा फिल करने के बाद साइन इन पे टाइप करते हैं और साइन इन पे टाइप करने के बाद इस तरह से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाते हैं। और यहाँ आने के बाद ऑनलाइन सर्विस जो दिया है, ऑनलाइन सर्विस पे क्लिक करने के बाद जो फर्स्ट पे ही आता है क्लेम फॉर्म, क्लेम फॉर्म पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज से एरर आपको यहाँ पे शो करता है। यहाँ पे दिया है invalid bank account number, kindly update your bank detail through self mode or employer, यानी इस तरह का अगर आपको एरर शो करा है, यानी इस तरह के बहुत ही बड़े पैमाने पे इस तरह के pf मेंबर्स हैं जो अपना pf का विड्रॉल करने के लिए ऑनलाइन सर्विस पे जाते हैं तो इस तरह का शो करता है error. Invalid bank account number, kindly update your bank detail through self mode, यानी यहाँ पे बताया जा रहा है invalid account number, यानी आपका जो भी बैंक डिटेल आपके pf अकाउंट में है वो इनवैलिड है, यानी गलत है। इस तरह का एरर आपको यहाँ पे शो करता है। चलिए आज की इस वीडियो में बिल्कुल मैं बताऊंगा कि क्या है सोल्यूशन, इसको सॉल्व कैसे करेंगे और यह तरह का प्रॉब्लम आपको क्यों शो हो रहा है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में बिल्कुल मैं आप लोगों को देने वाला हूं। आपको करना क्या, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको केवल ये पूरा video फुल video watch करना है और जो भी स्टेप्स मैं यहाँ पे बताऊंगा सारा स्टेप्स आपको फॉलो करना है। अगर सारा स्टेप्स आप फॉलो करते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो भी यहाँ पे एरर आपको show kar raha hai, यानी जो भी आपका यहाँ पे invalid account number show kar raha hai, वो इस तरह का प्रॉब्लम जो आपको show kar raha hai ये हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए,
चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल वाले आइकन पर प्रेस जरूर कर दीजिए, ताकि इस तरह कोई भी इंफॉर्मेशन मैं अपने चैनल पर लेके आता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ बिल्कुल मैं आप लोगों को बता दूं। इसके लिए आपको सबसे पहले मैनेज वाले आइकन वाले आइकन पे चलना है और मैनेज पे क्लिक करने के बाद जो ऊपर ही आता है बेसिक डिटेल, बेसिक डिटेल पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और बेसिक डिटेल पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यानी यहाँ पे जो भी आपके pf अकाउंट में जो भी डेटा है आपके pf अकाउंट में, यानी आपके pf अकाउंट में जो भी इंफॉर्मेशन है सारा कुछ आपको यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आपको आधार नंबर अपना शो करेगा और आपका जो भी पूरा नाम है पूरा नाम आपका यहाँ पे इस तरह से शो करेगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपका शो करेगा, जो भी जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट है जेंडर यहाँ पे शो करेगा और कंपनी का नाम भी आपको यहाँ पे शो करेगा। अब यहाँ पे करना क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे जो भी डेटा है, यानी जिस तरह से यहाँ पे नेम है और जिस तरह से डेट ऑफ बर्थ है सेम आपके आधार कार्ड पे होना चाहिए, ये आपको पहले श्योर होना है।
यहाँ पे ये आपको आके चेक कर लेना है कि जो भी यहाँ पे डेटा है, यानी जिस तरह से नाम है उस सेम उसी तरह से नाम आपका आधार कार्ड में होना चाहिए और डेट ऑफ बर्थ भी सेम आपके आधार कार्ड में अपडेट होना चाहिए। दोस्त, दोस्तों जानकारी के लिए बिल्कुल मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ, कई मामले में कई लोगों के साथ बीच में कई लोग अपना अपना आधार कार्ड अपडेट करा दिए, यानी अपने आधार में कुछ भी अगर चेंज करेक्शन करा दिए हैं तो इस कंडीशन में आपको इस तरह का एरर शो करेगा invalid account number, या क्योंकि जो भी डेटा आपका यहाँ है आधार से अगर थोड़ा भी डिफरेंस हो जाएगा तो आपको इस तरह का एरर यहाँ पे आपको शो करेगा। अगर आपने आधार में इससे अलग कुछ भी अपडेट कराया तो उसको आपको अपने pf अकाउंट में भी सेम आपको आके चेंज करेक्शन करवा लेना है, ये आपको खास ध्यान रखना है। सेकेंड नंबर आपको यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट आपको यहाँ पे मैनेज वाले आइकन पे क्लिक करना है, फिर से फिर से केवाईसी वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको खास ये चेक कर लेना है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स आपका वेरीफाई हुआ है, यानी जो भी बैंक डिटेल आपका यहाँ पे वेरीफाई हुआ है उसका आईएफएससी कोड यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि क्यों हुआ। मैं यहाँ पे बिल्कुल आप लोगों को बताते चलूँ कि बीच में बहुत सारे बैंक एक दूसरे में मर्ज किया गया और इस कंडीशन में बहुत सारे लोगों का आईएफएससी कोड चेंज हो गया है और उनको पता नहीं है। और इस कंडीशन में जब भी आप जाएंगे pf विड्रॉल करने के लिए, pf विड्रॉल वाले ऑप्शन पे, तो आपको इस तरह का एरर शो करेगा कि invalid bank account number. तो यहाँ पे ये चीज़ आपको खास यहाँ पे देख लेना है, चेक कर लेना है। नेक्स्ट, और यहाँ पे बिल्कुल आप लोगों को मैं बताते चलूँ कि इस तरह के भी pf मेंबर्स हैं जिन्होंने अपना कई बार इस इसी bank account में कई बार pf का क्लेम इसी bank account में कई बार सेटल भी हुआ है, लेकिन रीज़न इसका यही है। पहले क्या होता था, कुछ दिन कुछ दिन पहले ऐसा था कि bank account में आपका नेम का इतना कुछ इम्पोर्टेंस नहीं था, यानी फर्स्ट नेम आपका बैंक पासबुक या फिर बैंक में फर्स्ट नेम केवल आपका सही रहता था, उस कंडीशन में भी आपका जो भी pf विड्रॉल आप करते थे सेटल हो जाता था। लेकिन अभी अगर आपका फादर नेम भी वहाँ बीच में है या फिर, तो इस कंडीशन में भी अभी आपको यहाँ पे invalid bank account number ही शो करेगा। तो ये आपको यहाँ पे श्योर हो जाना है। और ये सारा कुछ चेक करने के बाद भी अगर pf मेंबर्स हैं जिनका इस तरह का कमेंट्स आता रहता है कि उनका जो भी डिटेल्स है सारा डिटेल्स बिल्कुल सही सही है, फिर भी उनका अगर invalid bank account number show कर रहा है, तो बिल्कुल दोस्तों मैं जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कहीं ना कहीं आपका कुछ भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपका ज़रूर मिस है। अगर बिल्कुल सब कुछ सही है तो इस तरह का एरर किसी भी कंडीशन में शो नहीं करेगा। इसलिए जो भी बातें मैंने बताया इन सारे बातों को आपको चेक कर लेना है। और ये सारा कुछ करने के बाद आपको अप, आपको अपने बैंक में विजिट करना है, जो भी आपका केवाईसी डॉक्यूमेंट है यानी आधार कार्ड पैन कार्ड लेकर के आपको अपने बैंक में विजिट करना है।
और वहाँ पे जो भी आपके आधार कार्ड पे डेटा है, यानी जिस तरह से नेम है और जिस तरह से डेट ऑफ बर्थ है, ये सारा कुछ आपके जो भी bank account है उस bank account में सेम डेटा आपको अपडेट कराना है। यानी जो भी डेटा आपके आधार कार्ड पे वही डेटा सेम आपको bank account में अपडेट कराना है। अगर सब कुछ वहाँ सही है तो आपको जो भी आईएफएससी कोड है, फिर से आईएफएससी कोड आपका जो भी अगर आईएफएससी कोड चेंज हो गया है तो वो आईएफएससी कोड वहाँ से ले लेना है। पासबुक या फिर चेकबुक आपको वहाँ से ले लेना है। और ये सारा आप एकदम श्योर हो जाते हैं कि जो भी डेटा है आपका, यानी आधार कार्ड और bank account और pf अकाउंट में जो भी डेटा है सेम डेटा है, ये आपको श्योर हो जाना है और ये अपना बैंक डिटेल फिर से अपडेट करना है। और जो भी आपका बैंक डिटेल है, बैंक डिटेल दोबारा आप अपडेट कर देते हैं तो इसके बाद आपको जो भी यहाँ पे एरर show kar raha था, यानी जो भी invalid account number जो show kar raha था एरर, वो हंड्रेड परसेंट यहाँ से हट जाएगा। यानी इस तरह का एरर अब आपको शो नहीं करेगा। तो दोस्तों ये जानकारी बिल्कुल मैं आप लोगों को देने की कोशिश की है और मैं जहाँ तक समझता हूँ बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए सब्जेक्ट, एक नए एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा जय हिंद।